BANANA WINE की जानकारी से भरी वीडियो में आप सबका स्वागत है दोस्तों। चलो मैं आपको दिखाता हूं मैंने ये वाइन किस तरीके से बनाई है। ठीक ठाक साइज के एक दर्जन केले लिए हैं। अगर केले छोटे हैं आपके पास तो आप डेढ़ दर्जन ले लीजिए। यहाँ पे मैंने दो लीटर पानी उबलने के लिए रख दिया है। फ्लेवर के लिए ऐड कर देंगे एक दालचीनी का टुकड़ा, पांच लौंग, दस पीस हरी इलायची के लिए हैं। और यहाँ मैं ऐड करूंगा एक साबुत लाल मिर्च जो कि कम तीखी होती है, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती। इसको बीच में से तोड़ के मैंने ऐड कर दिया है। केलों को छोटे टुकड़ों में तोड़कर पानी के अंदर ऐड कर देता हूँ। काट के भी डाला जा सकता है या मिक्सी जार में इन्हें ग्राइंड करके भी डाला जा सकता है। केलों को छोटे टुकड़ों में तोड़कर बर्तन में मैंने ले लिया है। अब उबाल आने का इंतजार है। गैस फ्लेम मैंने बिल्कुल स्लो रखी है। स्लो फ्लेम पे ही उबाल आने का इंतजार करेंगे। उबाल आ चुका है और बहुत सारे झाग बन रहे हैं। जैसे चाय बाहर निकल जाती है बर्तन से, इसी तरीके से ये भी बाहर की तरफ निकल जाता है। तो इसे बीच-बीच में चलाते रहिए, मिक्स करते रहिए। धीमी गैस पे 25 से 30 मिनट तक हमें इसे चलाते हुए उबाल लेना है अच्छे से। दोस्तों, BANANA WINE की वीडियो मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूं। इस वीडियो में मैं कुछ और जानकारियां आप लोगों के लिए लेके आया हूं, तो बने रहिएगा अंत तक वीडियो में मेरे साथ। केले को पानी के साथ उबालने से केले का फ्लेवर और जूस पानी में मिक्स हो जाता है, बाहर निकल जाता है केले से। और दूसरा, वाइन में फंगल इन्फेक्शन के चांसेस खत्म हो जाते हैं। बनाना के इस मिक्सचर को बॉईल करते हुए आधा घंटा मुझे हो चुका है। गैस फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। अब ठंडा होने का इंतजार करेंगे। इसमें तीन से चार घंटे लगेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों तीन चार घंटे के बाद। चार पाँच घंटे हो चुके हैं, मिक्सचर ये ठंडा हो गया है। यहाँ पे मैंने दो कंटेनर लिए हैं जिन्हें मैंने स्टेरलाइज कर लिया है, यानी कि कीटाणु रहित। इनको कैसे स्टेरलाइज करना है उसके लिए आप चैनल पर जाके मेरी पुरानी वीडियोस देख लीजिए, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से कंटेनर को स्टेरलाइज करना है। अब हमें इस मिक्सचर को छान लेना है। छानने के लिए मैंने एक सूती कपड़ा लिया है जो कि स्टेरलाइज है। स्टेरलाइज करने के लिए सबसे पहले तो इस कपड़े को मैं उबले हुए पानी में छोड़ देता हूं दस पंद्रह मिनट के उबालने के बाद। फिर मैं इसे ठंडा होने पे डीप फ्रीजर के अंदर रख के छोड़ देता हूं। जब भी मेरे को इस्तेमाल करना होता है डीप फ्रीजर से निकाल के इस्तेमाल कर लेता हूं। बिना छाने भी मिक्सचर को कंटेनर में डाला जा सकता है, लेकिन उसे बाद में छानना पड़ेगा। सात से आठ दिन के बाद छानना पड़ेगा। शुरुआत में ही छानने के अपने फायदे हैं। हमें कंटेनर को खाली रखने की जरूरत नहीं है, पूरा उसे पानी से भर देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आती फर्मेंटेशन में। हाँ, अगर हम उसमें फ्रूट डालते हैं तो हमें कंटेनर को ऊपर से खाली रखना पड़ता है, नहीं तो कंटेनर फर्मेंटेशन के दौरान ओवरफ्लो हो जाता है। मिक्सचर को मैंने फिल्टर कर लिया है। आधा मिक्सचर अब मैं दूसरे कंटेनर में भी डाल लूंगा। दोनों कंटेनरों में आधा आधा मिक्सचर मैं ले लूंगा। मिक्सचर को मैंने जार में आधा आधा कर लिया है। दोनों जार को ढकने के लिए मैं Cling film लगा रहा हूं, आप ढक्कन भी लगा सकते हैं।
बर्तन में चार लीटर पानी लिया है, पानी को उबाल लेंगे। बॉयल वाटर का ही हम इस्तेमाल करेंगे। पानी को उबालने के लिए मैंने चूल्हे पर रख दिया है। जब तक पानी उबलता है तब तक आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। यहाँ पे मैं ले रहा हूँ 800 ग्राम खांड, जो कि एक कंटेनर में जाएगी। दूसरे कंटेनर में भी हम 800 ग्राम खांड डाल देंगे। मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Desi Khand. अगर आपके पास Desi Khand नहीं है तो मिश्री, गुड़, शहद या फिर चीनी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। दोनों ही कंटेनरों में मैं 800-800 ग्राम Desi Khand डाल रहा हूँ। अगर आप वाइन को थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो तो 900 950 ग्राम खांड या फिर चीनी ऐड कर सकते हो आप। Desi Khand, मिश्री, शहद, गुड़ या फिर चीनी आप जिसका भी इस्तेमाल कर रहे हो, ज़्यादा भी उसको मत डाल देना, नहीं तो आपकी जो वाइन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनेगी और मीठी भी रह जाएगी। और हाँ दोस्तों, वाइन को बनने में काफ़ी समय लग जाएगा। दोनों ही कंटेनरों में मैंने 800-800 ग्राम खांड डाल दी है। यहाँ मैंने एक कंटेनर में उबला पानी डालकर कंटेनर को ऊपर तक भर लिया है। दूसरे कंटेनर में पानी डालने के लिए मैंने पानी को उबलने के लिए चूल्हे पर रख दिया है। जब तक पानी उबलता है तब तक आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। दोनों ही कंटेनरों में मैंने आधा आधा नींबू निचोड़ दिया है, इससे वाइन का पीएच लेवल ठीक रहेगा। गेहूं लिए हैं 50-50 ग्राम, दोनों ही कंटेनर में डाल देंगे। आप चाहो तो पहले तवे पे गेहूं को रोस्ट कर लीजिए, उसके बाद कंटेनर में डालिए, या फिर आप सीधा-सीधा भी डाल सकते हैं। गेहूं और उबला पानी भी कंटेनर के अंदर डाल दिया है। अब इस कंटेनर को मैं ढक के रख दूंगा ठंडा होने तक। ठंडा होने के बाद ये वाइन मस्त तैयार है फर्मेंटेशन के लिए। नए व्यूवर्स को मैं कहना चाहूंगा चैनल पर जाके पुरानी वीडियोस देख लीजिए, उससे आपको पता लग जाएगा वाइन के अंदर नींबू, गेहूं या फिर pectic enzyme हम क्यों इस्तेमाल करते हैं। पूरी डिटेल में मैंने वीडियोस बना के अपलोड कर रखी हैं। और हाँ, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। कंटेनरों को रखे हुए चार घंटे से ज़्यादा समय हो गया है। वाइन मस्ट ठंडा हो चुका है। जो वाइन मस्ट हमने तैयार किया था वो ठंडा हो चुका है, फर्मेंटेशन के लिए बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे मेरे पास ईस्ट है और pectic enzyme. Pectic enzyme अगर आपके पास नहीं भी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये ऑप्शनल है। दरअसल केले के छिलके में पेस्टिन होता है, अगर छिलका यूज करते हैं तो pectic enzyme हमें डालना ही पड़ता। ऐसे कई सारे फ्रूट्स हैं जिनके अंदर पेस्टिन होता है, उन फ्रूट से बनने वाली वाइन के अंदर pectic enzyme डालना जरूरी है, नहीं तो वो वाइन क्लीन होने का नाम ही नहीं लेती। बहुत लंबा समय लग जाता है वाइन को क्लीन होने में। दोनों कंटेनरों में एक एक टीस्पून pectic enzyme मैंने डाल दिया है। अब ईस्ट भी डाल देते हैं, एक एक टीस्पून काफी रहेगी। ईस्ट डालने के बाद मैंने एक कंटेनर के ऊपर Cling film लगा दी है और उसके ऊपर रबड़ बैंड लगा के इसे एयर लॉक कर दिया है। दूसरे कंटेनर के ऊपर मैंने सर्जिकल ग्लव्स लगाया है। सर्जिकल ग्लव्स बहुत अच्छे से एयर लॉक का काम करता है, आसानी से फटता भी नहीं और बहुत ही आसानी से किसी भी केमिस्ट शॉप से मिल जाता है। इस वीडियो में आप देखेंगे सर्जिकल ग्लव्स किस तरीके से काम करता है। वाइन मस्ट में ईस्ट डालने के बाद तीन से चार घंटे में फर्मेंटेशन प्रोसेस चालू हो जाता है। ईस्ट फर्मेंटेशन के दौरान शुगर खाती रहती है, अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ती रहती है। कार्बन डाइऑक्साइड का काफी प्रेशर बन जाता है। दोस्तों, यहाँ पे एयर लॉक का मतलब ये नहीं है कि एयर को कंटेनर के अंदर लॉक ही रखना है।
बस इसमें बाहर की ऑक्सीजन अंदर नहीं जानी चाहिए और अंदर जो भी कार्बन डाइऑक्साइड बनती है वो बाहर निकलती रहनी चाहिए। Cling film लगाते हैं, उसके ऊपर रबड़ बैंड लगाते हैं जिसके नीचे से CO2 निकलती रहती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइन मस्ट में फर्मेंटेशन चालू हो चुकी है। दोनों ही कंटेनरों के अंदर काफी हलचल है। Cling film और ग्लव्स दोनों में CO2 भर गई है, जिसकी वजह से ये फूलने लगे हैं। यहाँ पे मैंने एक सुई ली है, इस सुई की मदद से इस ग्लव्स के अंदर छेद कर दूंगा। काफी प्रेशर बन रहा है, अगर छेद नहीं करूंगा तो ये ग्लव्स ऊपर की तरफ उड़ जाएगा, निकल जाएगा या फट जाएगा। ग्लव्स में प्रेशर काफी बन रहा है। इस ग्लव्स के अंदर मैं चार सुई से छेद कर दूंगा, जिससे CO2 carbon dioxide बाहर निकलती रहेगी और ग्लव्स अपनी जगह पे बना रहेगा। बाहर से कोई भी ऑक्सीजन इसके अंदर एंटर नहीं करेगी। ग्लव्स में मैंने छेद कर दिए हैं। कंटेनरों को अब किसी अंधेरे सूखे कोने में मैं रख दूंगा। 24 घंटे के बाद देखेंगे। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं 24 घंटे के बाद। वाइन मस्ट को फर्मेंट होते हुए 24 घंटे हो चुके हैं। अब हमें शुरू के लगातार 7 दिन तक डेली इन कंटेनरों को खोलना है और एक बार थोड़ा सा हिला के मिक्स कर देना है और उसके बाद दोबारा से इन्हें एयर टाइट कर देना है। दोस्तों, सिर्फ 24 घंटे में एक बार मिक्स करना है, 7 से 8 दिन तक लगातार करते रहना है। उसके बाद हमें इसे मिक्स नहीं करना है। उसके बाद ये वाइन मस्ट अपने आप फर्मेंट होता रहेगा और आहिस्ता आहिस्ता फर्मेंटेशन बंद होने के बाद वाइन अपने आप क्लीन होने लग जाएगी। अच्छे से क्लीन होने के बाद ही हम वाइन को डिकेंट करेंगे। दोस्तों, 10-12 दिन में वाइन नहीं बन के तैयार होती, वाइन को बनने में समय लगता है। जितना दिन आप इंतजार करोगे हमारी वाइन उतनी ही मजेदार बनती चली जाएगी। दोनों कंटेनरों को हिलाकर वाइन मस्ट को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया और साथ में ही एयर लॉक भी कर दिया है। दोस्तों, अब इंतजार है फर्मेंटेशन के रुकने का और वाइन क्लीन होने का। वाइन क्लीन होने के बाद वाइन को बॉटलिंग कर लेंगे, इसमें समय लगेगा। दोस्तों, मिलते हैं 3 से 4 हफ्ते के बाद। आज 28वां दिन है, यानी 28 दिन पहले मैंने वाइन को बनाने के लिए रखा था। 28 दिन हो चुके हैं। हमारी वाइन के अंदर फर्मेंटेशन भी रुक गई है और वाइन क्लीन भी हो चुकी है। आपको इसकी क्लैरिटी दिखाता हूँ। पीछे मोबाइल की टॉर्च जला के मैंने इसको चेक किया तो देखिए कितनी क्लियर लाइट हमें नजर आ रही है। इसका मतलब हमारी वाइन बिल्कुल साफ हो चुकी है। तो अब इसको बॉटलिंग कर लेते हैं। ग्लव को कंटेनर से मैं हटा देता हूँ। यहाँ पे मेरे पास ड्रिप पाइप है और एक आधा लीटर मैंने स्टेरिलाइज कांच की बोतल ली है। इस बोतल के अंदर मैं ये आधा लीटर वाइन निकाल लूंगा। दोस्तों, वीडियो में मैं आपको एक बात बताना भूल गया ग्लव्स के बारे में। जो ये ग्लव है सर्जिकल ग्लव, ये ऑरेंज कलर का है, इसी को लीजिएगा। जो व्हाइट कलर में आता है जिसे डॉक्टर पहनते हैं वो बहुत आसानी से फट जाता है। जो ये ऑरेंज वाला ग्लव है ये काफी लंबे समय तक चल जाएगा, आप इससे कई सारी वाइन बना पाओगे। वाइन बोतल में आनी शुरू हो गई है। ये सेम तरीके से ही मैंने निकाली है जिस तरीके से पाइप की मदद से स्कूटर या बाइक की टैंकी से हम पेट्रोल निकाला करते थे। वाइन को बॉटल में मैंने ले लिया है। कंटेनर को एयर लॉक कर देता हूं दोबारा से। वाइन को टेस्ट करके फिर मैं आपको बताता हूं कि हमारी वाइन कैसी बनी है।
वाइन की क्लैरिटी आप देख ही सकते हो, हमारी वाइन बहुत ही क्लीन बनी है। वाइन जब भी अच्छे से क्लीन बनती है तो समझो कि हमारी वाइन बहुत ही मजेदार बनी है। इसे ग्लास में डाल लेता हूं और फिर टेस्ट करके आपको इसके बारे में बताता हूं कि हमारी वाइन कैसी बनी है। दोस्तों, जब भी कोई वाइन हम तैयार करते हैं सबसे पहले हमें उसे सूंघ के देख लेना चाहिए। सूंघ के देखने से हमें पता लग जाता है कि उसमें कोई फालतू के सेडिमेंट्स की स्मेल तो नहीं है। पहले स्मेल करके देख लीजिए एक बार। मुझे किसी भी सेडिमेंट की कोई भी ऐसी स्मेल नहीं आ रही है। उसका रीजन है कि हमारी वाइन बहुत ही क्लीन बनी है। क्लीन वाइन में कभी भी आपको किसी भी सेडिमेंट की स्मेल आपको नहीं आएगी। तो इसको टेस्ट भी कर लेते हैं। नो डाउट हमारी वाइन बहुत ही बढ़िया बनी है दोस्तों, आप भी इसे जरूर ट्राई कीजिएगा। हाँ, हल्की सी स्ट्रॉन्ग जरूर है, पर मैं इसे कुछ दिन और रखूंगा तो इसका जो फ्लेवर है वो और अच्छा हो जाएगा। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।